दोस्तों काफ़ी सारे लोग बोल रहे हैं कि भाई साहब सर्कस के कलेक्शन कहाँ हैं, उसके रिपोर्ट तो आप लोग दे ही नहीं रहे। लेकिन दोस्तों मैं यार क्या ही रिपोर्ट दूं उसकी, मतलब बॉक्स ऑफिस में कलेक्शन ऐसे कि ये कमाई नहीं लग रहा है कि भाई साहब चंदा इकट्ठा कर रही है, चिल्लरी कमाई दोस्तों यहाँ पे सर्कस मूवी करते हुए दिखाई दे रही है। भाई साहब रोहित शेट्टी ब्रांड डायरेक्टर से दोस्तों ये उम्मीद नहीं थी लोगों को। भाई साहब इसने शुरुआत के तीन दिनों में 20 करोड़ रुपए की कमाई की, यानी कि कमाई ऐसी कि किसी को बताया नहीं जा सकता। जी गाइस, रणवीर सिंह जो लग रहा था कोविड से पहले कि यार सुपरस्टार के रेस में सबसे आगे हैं, लेकिन दोस्तों वो अभी यहाँ पिछड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। और कार्तिक आर्यन जो कोविड से पहले लग रहा था कि ऐसा ही है, मतलब साइड रोल करने वाला ही ये आर्टिस्ट है, लेकिन वो इस वक्त दोस्तों सुपरस्टार की रेस में सबसे आगे, आप लोगों को पता होगा 2022 उन्हीं का रहा। लेकिन दोस्तों अगर हम लोग बात करें, एक बार बता ही देता हूँ भाई सर्कस मूवी का क्या हिसाब किताब रहा, मतलब मंडे की कमाई इसकी किस तरीके की सामने आई है। जो दोस्तों कमाई इसकी सामने आई है, रात का जो हमारा प्रेडिक्शन था भाई साहब उससे भी कम, ढाई करोड़ मैंने प्रेडिक्शन लगाया था, दो करोड़ चालीस लाख रुपए के फिगर सामने आ रहे हैं। जी हाँ गाइस, इस मूवी ने तेईस करोड़ पच्चीस लाख रुपए की कमाई कर ली है अभी तक। इसका दोस्तों जो ग्रॉस कलेक्शन होता है अराउंड थर्टी करोड़ रुपए होता है। ओवरसीज से दोस्तों ज़्यादा नहीं आई, तीन साढ़े तीन करोड़ रुपए की कमाई हुई है। यानी कि इस मूवी ने आप लोग कह सकते हो कि तैंतीस करोड़ चौंतीस करोड़ रुपए कमा लिया है अब तक चार दिनों में। लेकिन दोस्तों इसका जो बजट है वो एक सौ पंद्रह करोड़ है, मतलब लग रहा है कि वर्ल्ड वाइड में पचास करोड़ के नीचे ये ठहरेगी। लेकिन गाइस सबसे बड़ी बात तो आज देखने वाली बात यह है कि आज तो कमाई इसकी दो करोड़ के नीचे जा रही है, यानी कि एक करोड़ नब्बे लाख रुपए की कमाई होती हुई दिखाई दे रही है इस वक्त। भाई साहब बॉलीवुड की मूवियाँ रिकॉर्ड बनाती थी, जैसे कि आपको पता होगा दंगल ले लो आप लोग, या फिर रणवीर सिंह की ही सिम्बा ले लो, उसने भी अच्छी कमाई की थी। हालांकि उस वक्त माहौल अलग था, वो दौर अलग था, यानी कि कोविड से पहले था और लोगों को कोई सी भी मूवी चल जाती थी, लेकिन टाइम पास होना चाहिए था। हालांकि वो मूवी भी ठीक ही थी अगर हम लोग देखें सर्कस से, सर्कस में बेमतलब की कॉमेडी है गाइस। अगर हम लोग यहाँ पे गाइस शोज़ देखें कितने हैं इसके पास, तो देखो भाई कल मुंबई में साढ़े छः सौ शोज़ थे तो आज छः सौ चालीस है। दिल्ली में कल साढ़े छः सौ शोज़ थे तो आज छः सौ अठारह है। पुणे में दोस्तों कल दो सौ नब्बे शोज़ थे तो आज दो सौ चालीस शोज़ हैं। बेंगलुरु में एक सौ बावन तो हैदराबाद में एक सौ छप्पन, कोलकाता में एक सौ तैंतीस, अहमदाबाद में तीन सौ चौवालीस। इस तरीके की फसीहत आज एक करोड़ दोस्तों ये नब्बे लाख रुपए कमाएगी। अगर ये इतना कमाती है तो इसकी कमाई आप लोग कह सकते हो कि पच्चीस करोड़ दस लाख रुपए हो जाएगी, पच्चीस करोड़ रुपए नेट कलेक्शन। ये तो रही दोस्तों इस मूवी का हाल। लेकिन जहां एक तरफ एक मूवी अपने बॉक्स ऑफिस में मतलब बुरी तरीके से आ, बेकार कमाई कर रही है, वहीं दूसरी तरफ दोस्तों बाहर की हॉलीवुड की मूवी यानी कि Avatar the way of water जो अपने बॉक्स ऑफिस में कमाल कर रही है, डबल डिजिट के नीचे आने का नाम ही नहीं ले रही। कल की ही दोस्तों अगर मैं आपको कमाई बताऊं डे इलेवन यानी कि मंडे की, सेकंड मंडे की, तो बारह करोड़ दस लाख रुपए इसने ठोक दिए। आज की गाइज अगर हम लोग कमाई बताएं, हालांकि सुबह मैंने आपको बताया था कि ग्यारह करोड़ रुपए कमाती कमाई होती हुई दिखाई देगी। तो दोस्तों मेरा प्रिडिक्शन लगभग ठीक ही है। अगर हम लोग आज की ऑक्यूपेंसी देखें तो थ्री डी वाला वर्जन मॉर्निंग के वक्त ही ट्वेंटी टू परसेंट तक रहा, आफ्टरनून जाके ट्वेंटी सेवन माफ करना थर्टी सेवन होता है, सैंतीस परसेंट तक की ऑक्यूपेंसी सब भरा रहता है। इवनिंग ये फोर्टी फाइव परसेंट पहुंच जाता है। वहीं गाइस अगर हम लोग शोज देखें तो मुंबई में इसके पास दो सौ सोलह शोज हैं, तो भाई साहब दिल्ली एनसीआर में एक सौ इक्यानवे, पुणे में दोस्तों निन्यानवे शोज हैं, तो भाई साहब बेंगलुरु में दो सौ साठ, हैदराबाद में इसके पास एक सौ इकतीस शोज है, तो कोलकाता में चौवालीस। इस तरीके का हिसाब किताब, मतलब शोज जो छीने गए थे वापस मिल गए। दोस्तों देखो आई मैक्स अभी भी अस्सी परसेंट चल रहा है, आई मैक्स के थ्री डी वाला वर्जन। और दोस्तों अगर हम लोग बात करें फोर डी एक्स तो ये भाई नाइन्टी फाइव से नीचे आ ही नहीं रहा, नाइन्टी फाइव परसेंट की ऑक्यूपेंसी। दोस्तों अगर बात की जाए हिंदी वाले वर्जन का तो हिंदी वाला वर्जन भी ट्वेंटी परसेंट तक है भरा हुआ। और शोज़ है मुंबई में तीन सौ अड़तालीस, दिल्ली एनसीआर में चार सौ एक, मतलब शोज़ बढ़ ही रहा है। पुणे में एक सौ बहत्तर, बेंगलुरु में तैंतीस। और दोस्तों तमिल तेलुगु वाले वर्जन भी बहुत अच्छे हैं, ट्वेंटी परसेंट की ऑक्यूपेंसी के साथ तमिल तेलुगु है। गाइस अगर मुद्दे पे आए क्या कमाई हो सकती है, तो रात सुबह मैंने आपको बताया था कि ग्यारह करोड़ आएगा, तो ग्यारह करोड़ के दोस्तों कमाई होती हुई दिखाई दे रही है। यानी कि ये जो मूवी है स्लो होने का इसका कोई मूड नहीं है। हालांकि ओवरसीज में दोस्तों जो कमाई है वो अप टू मार्क नहीं है, लेकिन वो भी बहुत जल्द ही एक बिलियन पार करने वाली है। नौ सौ दस मिलियन यूएस डॉलर इसने ग्यारह दिनों में कंप्लीट कर लिया, आप लोग ये कह सकते हो, यानी कि समथिंग अराउंड साढ़े सात हज़ार करोड़। लेकिन दोस्तों अगर हम लोग बात करें अगर ग्यारह करोड़ कमा लेती है तो नेट में ये कितना पहुंच जाएगा हिंदुस्तान में, तो दो सौ पिछहत्तर करोड़ पंचानवे लाख रुपए, two seventy five point nine five crore, यानी कि बहुत नज़दीक है भाई साहब, बहुत नज़दीक है ये तीन सौ करोड़ क्लब में जाने के लिए। तो चार सौ करोड़ तो आएगा, जेब में है भाई चार सौ करोड़, क्योंकि आगे आने वाले समय में कोई भी मूवी नहीं आ रही। तो यहाँ पे दो मूवी, एक पाताल तो भाई साहब एक आसमान। आपका क्या कहना है बताओ कमेंट में। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।